हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और आज मैं आपको Projectile Motion के लिए equation of trajectory का डेरिवेशन कराऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मान लेते हैं जो हमारा प्रोजेक्टाइल है उसको हमने u velocity initial theta angle horizontal से प्रोजेक्ट करा और जो इसका पाथ होगा वो मैंने यहाँ डॉटेड लाइन से बनाया है। अब सबसे पहले समझना हमें ये इंपॉर्टेंट है कि equation of trajectory होती क्या है। तो जो पाथ ये प्रोजेक्टाइल फॉलो करेगा, जो कि ये डॉटेड लाइन से बनाया हुआ है, उस पाथ की जो इक्वेशन होगी वो कहलाएगी equation of trajectory और यही हमको निकालना है। ओके, तो यहाँ पर हम कोई भी एक पॉइंट ले लेते हैं, ये जो प्रोजेक्टाइल का पाथ है उसके ऊपर, तो उसके हम कोऑर्डिनेट देखें तो वो होगा x कॉमा वाई। अब हमारा काम क्या होगा, हमें इस Projectile Motion के लिए x और y में रिलेशन फाइंड करना है और वही हमारी क्या होगी, equation of trajectory. और सबसे पहले मैंने यहाँ पर क्या करा, जो इनिशियल वेलोसिटी है उसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट ले लिया। इससे हमें ये पता पड़ जाएगा कि जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है x डायरेक्शन में वो हो जाएगी u cos theta के बराबर, और जो वर्टिकल वेलोसिटी है y डायरेक्शन में वो हो जाएगी u sin थीटा के बराबर। एक्सेलरेशन की बात करें तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन होगी इस प्रोजेक्टाइल की वो होगी जीरो के बराबर, क्योंकि यहाँ पर प्रोजेक्टाइल के अंदर कुछ अंदर कुछ ऐसा उसके पास कुछ ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अपनी स्पीड को बढ़ा पाए या वेलोसिटी को बढ़ा पाए। पर जो वर्टिकल डायरेक्शन है वहां पर उसे एक एक्सेलरेशन मिलेगी जो कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की मदद से मिलेगी और वो बराबर होगी माइनस जी के। अब हमें कंडीशन निकालनी है। क्या कंडीशन निकालनी है, जब जो ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट है जिसको मैं एस एक्स से रिप्रेजेंट कर रहा हूं वो बराबर हो जाए एक्स के, और जो वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट है जिसे मैं एस वाई से रिप्रेजेंट कर रहा हूं वो बराबर हो जाए वाई के। और हम मान लेते हैं कि जब प्रोजेक्टाइल को यहां से हमने प्रोजेक्ट करा और ये इस कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई पर पहुंचा होगा तो यहां पर जो उसको टाइम लगा होगा वो हमने ले लिया टी के बराबर। अब क्योंकि यहाँ पर वर्टिकल एक्सेलरेशन और हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो यहाँ पर हम इक्वेशन ऑफ मोशंस का यूज कर सकते हैं। तो हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए इक्वेशन क्या हो जाएगी, S x equals to U x t plus one by two A x t square. यहाँ पर हम सब वैल्यूज पुट कर दें। सो हमें कंडीशन तब की निकालनी है जब जो हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट है वो बराबर हो जाए एक्स के। तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स, यू एक्स की वैल्यू है u cos theta t time plus one by two A x, A x की वैल्यू है जीरो इंटू टी स्क्वायर। तो यहाँ से जो हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट है वो हमें मिलेगा u cos theta into t के बराबर, और यहाँ से हम टी की वैल्यू निकाल लें तो टी हो जाएगा x by u cos theta.
हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट के लिए इक्वेशन क्या हो जाएगी, S Y equals to U Y T plus one by two A Y T square. यहाँ पर हम एस वाई की वैल्यू वाई पुट कर देंगे, यू वाई हमें पहले से, अ, उसका कंपोनेंट निकाल रखा है वर्टिकल, जो कि है u cos, uh, u sine theta sorry, और into T plus one by two vertical acceleration की वैल्यू है माइनस जी के बराबर और यहाँ पर टी स्क्वायर। ओके, अब जो हमने, अ, टी की वैल्यू इक्वेशन वन, अ, एक्स की जो वैल्यू है उसमें से टी की वैल्यू निकाली थी वो हम यहाँ पर पुट कर देंगे। सो हमें मिलेगा y equals to u sine theta और टी की value x by u cos theta minus one by two g और यहाँ पर टी स्क्वायर क्या हो जाएगा, x square by u square cos square theta. ये हमारे पास आ गई है equation of trajectory की इक्वेशन। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम इसे सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो u और u ये हो जाएगा कैंसिल और y equals to, uh, x tan theta minus g by two u square x square by cos square, uh, theta. ये आ गई हमारे पास equation of trajectory, equation of trajectory. बड़ा सिंपल डेरिवेशन है ये और आपको जरूर आना चाहिए, आपकी इलेवेंथ क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, so I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.